इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करत जाता है जब जीवनशेली में परिवर्तन यानि की जैसे कम वसा वाले आहार अपने आप विफल हो जाते हैं यह दवा हिरदे रोग के जोखिम को कम करने में मदद करती है एटोर्न इस एफपी टैबलेट को भोजन के साथ या खाली पेट लिया जा सकता है आप इसे दिन में क प्रतिक्रिया के आधार पर सही खुराक लिखेगा उच्च कॉलेस्ट्रॉल और ट्राइगलिस्राइड वाले अधिकांच लोग बीमार महसूस नहीं करते हैं लेकिन आपकी दवा को रोखना आपके लिपिट स्थर को बढ़ा सकता है जिससे आपकी स्थिती खराब हो सकती ह और हिरदे रोग और स्ट्रोक का खत्रा बढ़ सकता है अपने कॉलेस्ट्रॉल और ट्राइगलिस्राइड के स्थर यानि की लिपिट प्रोफाइल की नियमित जांच करवाना महत्वपूर्ण है यह दवा उपचार कारिक्रम का केवल एक हिस्सा है जिसमें स्वस्थ कम वसा वाला आहार, नियमित व्यायाम, धूमपान बंद करना, शराब का सेवन कम करना और वजन कम करना शामिल होना चाहिए आप इस दवा को लेते समय सामान्य रूप से खा सकते हैं लेकिन उन खाति पदार्थों से बचने की कोशिश करें जिन में वसा आधिक हो मतली, पेट दर आख से परामर्ष करें यदि वे बने रहते हैं, या यदि आप अपनी आँखों का कोई पीलापन, असामान्य रक्तस्राव या चोट या बार-बार, गंभीर या असपश्टी कृत मानस्पेशियों में दर्द देखते हैं, आपको सलाह दी जा सकती है कि इस दवा को लेते स समय समय पर अपने लीव की जाँच करवाएं, इस दवा का उपयोग लीव की बीमारी यानि की जैसे लिवर फंक्शन के लिए असामान्य रक्त परीक्षन, आँखों का लगातार पीलापन आदी में नहीं किया जाना चाहिए, इसे लेने से पहले अपने डॉक्टर को या यदि आप गर्भवती हैं, गर्भावस्था की योजना बना रही हैं या स्तनपान करा रही हैं, मधु में के रोगियों को यह दवा लेते समय अपने रक्त शरकरा के स्तर की निगरानी करनी चाहिए, क्योंकि इसे रक्त शरकरा के स्तर में वृध्धी हो सकती है विडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद अगर आपको विडियो अच्छी लगी हो तो विडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और आल नोटिफिकेशन को क्लिक करें धन्यवाद